कुछ दिन पहले दैनिक भासकर की एक कॉलमनिस्ट अपने कॉलम पावर गैलर्यू में एक छोटी सी खबर चापी थी जहाँ पर लिखा था कि बंगाल को तीन हिस्सों में बातने की तयारी चल रही है इस बात को लेकर चर्चा चल ही रही थी कि आज लॉकडाउन को लेकर आयोजित किये गए एक प्रेस कॉन्फरेंस में मुख्यमंत्री के सामने ये सवाल फिर से उठा एक जर्नलिस ने ये सवाल किया कि केंद्र सरकार नौध बंगाल को अलग यूनियन टेड़े टेड़े बनाने की सोच रही है इस बात की जवाब में मुख्यमंत्री मम्ताब एनर जी ने ये कहा कि ऐसा संभवी नहीं है ए मने अच्छी जानो मुहारानी निजेई राज्य निजेई आर्की निजेर घरे अलंकार वितरोन किछेन जानो देश्टा के इफाबे मेने मुणे करते बिजेपी आतो सहोज उत्तर बंग दक्किन बंग पार्तकोटा को थाए किरुए नकी कुल कर दिकने ज 노वा औरुसे लेत जो यज़े श नात्याय केoo अमि कुछ भीयर टा विक्री कोड़ दो अतो सॉस्था नॉय। विजबी जुद्यु दि मने करे आमि दार जिलिंगता विक्री कोड़ दो अतो सॉस्था नॉय। अगर केंद्ध सरकार ये सोच रही है तो ये बिल्कुल संभव नहीं है। बीजेपी की सरकार हमेशा से ही बटवारे की राजनेती करती आई है। इसके बाद मुख्यमंत्री ने ये भी कहा कि बीजेपी के नेता दिल्ली सम्हाल ने यही बड़ी बात है। उनको बंगाल के बारे में सोचने की जरूरत नहीं है। विधान सभाद चुनाब में हारने के बाद भी उन्हें समझ नहीं आया। चुनाब में हारने के बाद उन्हें तो ये समझ जाना चाहिए था कि बंगाल के लोग किस तरके के सोच रखते है। चुअचे केज गणाख बंगा के फिर अवाद चुनाब में के बंगाल के बंगाल के लोग के लोग के स्याहिए था कि जरू करे। दरसल दैनिक भासकर के रिपोर्ट में ये कहा गया कि बंगाल को तीन हिस्सों में बाटा जाएगा एक हिस्सा होगा नौध बिंगॉल का, दूसरा हिस्सा होगा मुशिदबाद और मालदा का एडिया और तीसरा होगा साउध बिंगॉल का खैर इस मामले में मुख्य मंतरी ममता बैनर जी ने तो अपनी प्रतिक्रिया दे दी है पर इस मामले में आगे केंद्र सरकार कैसी रियक्ट करते हैं ये तो आगे चल कर ही पता चलेगा तब तक के लिए आप बने रहे हमारे साथ और देखते रहे निजस्तान